जिन्दगी बन गए हो तुम और दिल मेरा तोड़ दिया उसने बुरा क्यों मानू जैसे एक से बढ़कर एक गानों के साथ साल 2001 में आए फिल्म कसूर तो आपको याद होगी ही जो अपने गानों के साथ ही अपनी स्टोरी और दमदर स्टार कास्ट के लिए आज भी कफी याद कीज़ोती है जिसमें सिमरन भारगव का कर्दार पर पर पेश करने वाली अदकाराने जिस अंदास में इस कर्दार को परते पर उतारा था वह दवश्कों को आज भी दिवाना बनाए हुए है लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं कि फिल्म में सिमरन भारगव का किरदार निभाने वाली अभिनेटरी आज कहा है क्या करती हैं और कैसे दिखती हैं अगर आप इन सभी बातों किसे रूबरू होना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के आन तक बने रहे हैं साथ इस खूपसूर अताकारा के लिए हमारे वीडियो को लाइक करना ना भूले कसूर फिल्म में सिमरन भारगव का किरदार परदे पर पेश करने वाली अताकारा का असली नाम लीजारे है जिनका जन 4 अप्रेल 1972 को टरेंटों में हुआ था और इसके इनकी सारी पढ़ाई भी वहीं से ही पूरी हुई थी वहीं बात करें के अभिन्या करियर के बारे में तो आपको बता दें कि नपय के दश्रक में इंडिया में विकेशन बनाने के तरहां लीजारे को एक एड़िडाइस्मेंट में काम करन के बाद ही इन्होंने साल 2001 में फिल्म कसूर से अपना बॉलिवीड डेब्यू किया जिसमें हिंदी ना बोल पाने के बाद इनकी आवाज डब की गई थी पर इसके बावजूर इनकी अदायकी की काफी तारीफें की गई इसके बाद इन्होंने वाटर दवर्ल्ट अंसीन औ और इसके चलते फिल्म में सिमरन का करदार परदे पर पेश करने वाली अपिनेतरी आज पहले के मताबिक काफी जादा बदल चुकी है बात करें इनमें आए बदलाओ की तो आपको बता दें कि आज यह अपनी और इन चास साल के उम्र को पूरा कर चुकी है और इस उम्र का दें तस्वीरु में साफ़ तोर पर देखा जा सकता है बात करें के करियर के बारे में तो आपको बता दें कि इन्हों ने वर्दमान में भी अपने करियर को सक्रिय रखा है जो आन्य ऑमिजॉन की वैब सीरीज फौर מूश एřब सौबारा में देखा गया था इसी के साथ नीज़ी जिंदगी के बारे में तो आपको बता दे कि इन्होंने साल 2012 में जैसे न देहिनी से श्वादी की थी जो कि पेशे से एक काफी सफल बिजनसमेन है आपको बता दे कि इन दोनों के आज दो बच्चे भी हैं जो साल 2018 में सेरोगेसी के द्वारा ज़न में हैं और आपन कॉमेंट बॉक्स में कमेंट करकर जरूर बताएं और साथ ही बॉलिवर्ट जगस्त जुड़ी ऐसी और मज़िदार खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले